Target classes with harish sir. आज आप Physical Education की पार्ट वीडियो 29 देख रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, योग का पितामह किसे कहा जाता है? तो योग का पितामह कहा जाता है महर्षि पतंजलि को। क्वेश्चन नंबर टू, शरीर, मन और आत्मा की शुद्धि के लिए योग के कितने चरण होते हैं? तो इसमें आठ जो अवस्थाएँ होती हैं इसकी। क्वेश्चन नंबर थ्री, एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग है। तो एकाग्रता के लिए सबसे उत्तम योग है राजयोग। क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय योग संस्थान किस शहर में स्थित है? तो यह स्थित है नई दिल्ली में। क्वेश्चन नंबर फाइव, शीतकारी क्या है? प्राणायाम है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, स्मरण शक्ति बढ़ाने हेतु कौन सा आसन महत्वपूर्ण है? तो इसमें जो है सबसे जो महत्वपूर्ण आसन है वो है पद्मासन। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस उपनिषद में ओमकार के चार चरणों का उल्लेख किया गया है? तो मांडूक, मांडूक्यो उपनिषद। क्वेश्चन नंबर एट, योग वशिष्ठ में किस पर बल दिया जाता है? ज्ञान योग। क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर नाइन, पुरुष और प्रकृति किस दर्शन की दो मुख्य अवधारणाएँ हैं? सांख्य। क्वेश्चन नंबर टेन, योग वशिष्ठ अनुसार मनुष्य को विभिन्न लोकों में ले जाने का कार्य कौन करता है? सद्भावना। क्वेश्चन नंबर इलेवन, प्रश्नों उपनिषद के अनुसार मनुष्य को विभिन्न लोकों में ले जाने का कार्य कौन करता है? उदान वायु।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, श्रीमद् भगवत गीता के अनुसार किस कारण से योग सिद्धि नहीं होता है? तो उपयुक्त जो है शयन व जागरण, शयन व जागरण इसमें होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ईशावास्यो उपनिषद के अनुसार अमरता की प्राप्ति का उपाय क्या है? विद्या। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, धारणासु च योग्यता मनसा किसका परिणाम है? प्राणायाम का। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तृष्णानुश्र विक विषय वितृष्णा वितृष्णा किसका विशेष गुण है? तो यह है वशीकरण वैराग्य का। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पतंजलि के अनुसार हे हेतु किसका संयोग है? दृष्टा और दृश्य का। किसका संयोग है? दृष्टा और दृश्य का। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अस्मिता का अभिप्राय की एकात्मकता है? दृक और दर्शन शक्ति। क्वेश्चन नंबर एटीन, योग सूत्र के अनुसार श्रवण की दैवी शक्ति प्राप्त करने की विधि है? तो स्रोत आकाश संबंध पर संयम। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, हठ प्रदीपिका के अनुसार नादा अनुसंधान अभ्यास के प्रारंभ में किस प्रकार की ध्वनि सुनाई पड़ती है? तो इसमें ध्वनि जो सुनाई पड़ती है मेघ की ध्वनि सुनाई पड़ती है। किसकी? मेघ की ध्वनि। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, स्वात्मा राम के अनुसार योग साधना में मन किसके साथ निकट रूप में संबंध रहता है? प्राण। धन्यवाद।